उत्पादन केंद्रों पर इस साल कपास की पैदवार कम होने से बिनोला खल में ज्यादा मंदी के आसार नहीं है चालू सीजन के दोरान देश में कपास का उत्पादन कमजोर होने की अशंका के चलते बिनोला की उपलपता घटने की भी संभावना जताई जा रही है लिहाजा देश की विबिनमंडियों में बिनोला की कीमतों में और गिरावट की गुंजाईश नहीं है इसी बीच बिनोला खल वायदा में स्टोरिया लिवाली के कारण NCDX पर भी मामूली उतार चड़ाव बना हुआ है सप्लाई और डिमांड को देखते हुए बिनोला खल में फिलाल लंबी मंदी के असार दिखाई नहीं दे रहे बिनोला खल में मजबूती रहने से ब्रांडेट पशू आहर के भाव में भी लगातार तेजी देखने को मिल सकती है ऐसे में बजार जानकारों का कहना है कि वायदा कारोबार में बिनोला खल में एक बार फिर से भाव अगर 2800 रुपे के उपर सस्टेन कर जाते हैं तो आने वाले समय में 3000 का स्थर भी देखने को मिल सकता है लगातर गिरावट के बाद वायदा कारोबार में निचले स्थरों पर खरीदारी देखने को मिल रही है और ऐसे में उमीद की जा रही है कि भाव 2800 के उपर अगर सस्टेन करते हैं तो 3000 तक का स्थर जल्द छू सकते हैं Bureau Report Market Times TV